मस्कार दोस्तों Oldies Info YouTube चैनल में आपका स्वागत है में उसी तरह हम दोस्तों आज की विडियो कॉन D2H का LMB सेटिंग यानि दोस्तों हमारा जो वीडियो कॉन सेटव बॉक्स होता है उसमें कुछ सेटिंग होती है जहां LMB फ्रिक्वेंसी सेटिंग होती है ट्रांसपॉंडर सेटिंग होती है और LMB को आपको कैसे सेट करना है तो पूरा ट्रांसपॉंडर यहां मैं आपको बताऊंगा अगर आपकी वीडियो कॉन D2H में कुछ सेटिंग आउट हो जाती है तो आपका सेटव बॉक्स नो सिगनल पर आ सकता है और दूसरा दोस्तों आप यहां वीडि देखना होगा यहां देखिए दूस्तों यहां नोसिंग नलाला तो सबसे पहले हम मैनू का बटन दबाएंगे मैनू का बटन दबाने के बाद में दूस्तों यहां सैटिंग होता है सैटिंग में हम यहां ओके का बटन दबाएंगे रिमोन से और यहां सिस्टम सेटप पे के दबाएंगे जैसे दोस्तों यहां system setup पे दबाएंगे तो उपर satellite management होता है तो यहां आपको satellite management पे okay करना है यहां आपको smart card जो आपका सैटो बॉक्स होता है उसमें smart card का नंबर होता है उसमें 11 अंक होते है तो यहां आप चार छे आर दस यह अंक मिला लीजिए तो यहां जो साइटो बोक्स का जो स्मार्ट का नमर है मैं आपको मिला रहा हूं हर साइटो बोक्स में अलग-अलग नमर होता दोस्तों तो आपका जो साइटो बोक्स है उसी का ही नमर आपको मिलाना है अगर आपको यह सैटिंग नहीं आती है तो मेरी प्लैलिस्ट पर भी इसका वीडियो है तो वहां आप देख सकते हैं तो यहां हम चैनल स्केर पर नहीं जाएंगे यहां LMB सैट अप पर जाएंगे क्योंकि हमें जो वीडियो कॉन डिट्वेच का जो सैट अप बॉक्स होता है उसकी LMB सैट अप करना है तो यह यहां OK का बटन दबाएंगे अब यहां दोस्तों आपको देखना है जब आप LMB सैट अप करोगे तो आपको पता चल जाएगा यह सैट आप बॉक्स डिट्वी पर सैट होगा यह वीडियो कॉन पर सैट होगा तो यहां उपर सैटलाइट पर एस्टू टू लिखा हुआ आ LMB जो परकार होता है LMB कौन से परकार पर रहेगी तो आपकी LMB यूनिवर्सल रहेगी तो यहां आपको यूनिवर्सली रखना होगा कई बार हम क्या सैट ऑबॉक्स को रिसेट करते हैं सैटिंग चैंज हो जाती है तो हमें यहां LMB यूनिवर्सल रहेगा यहां LMB frequency की बात इम्युम्तम frequency सत्याना 50 और हाई frequency 10,600 रहेगा डिस्की सिश्युच लिखा हुआ तो यहाँ डिस्की सिश्युच पे आपको आफ रखना इसको कुछ भी नहीं करना कुछ भी सेटिंग इसे नहीं करनी है यहां जो यहां नीचे वाली सैटिंग है इसमें आपको 13.16 V करना है यह सैटिंग आप नोट कर लो इसमें नीचे वाली सैटिंग में 13.16 V करना है और यहां इसमें LMB की सैटिंग परकार है 0-22 के हर्जट है और यहां 0-22 के हर्जट का वीवरेंड होता है इसे आपको आफ रखना होगा LMB की जो पावर है इसे आपको आउन रखना होगा यह चीज दोस्तों आपको नोट करनी है आपके सैटिंग आउट हो जाए तो यह सारी चीज़े आप नोट कर लो इसका स्क्रीन सोट लेके रख लेना यह आपके बहुत काम में आएगा अगर इसमें सेटिंग आउट हो जाए तो यह सेटिंग मिला कि आप सेटिंग कर लो फिर नीचे सेव का बटन है आप सेव कर सकते हैं देखिए मैं यहां सारी चीजे यहां आपको मिल जाएगी यहां सेव का बटन है और यहां सेव कर सकते हैं तो जब आप सेव करोगे तो यह यहाँ शेक्टे चीज़े आपके से हो जाएगे क्योंकि मेरे यह सैट्र बॉक्स तो यह सेट इसक्टिग दोस्तों मैं आपको बताये है यह सैट्र पूरी होते ही, आपका आपको सिंग्नल बिल जाएगा तौ आपको बता हूं कि कैसे बिछ सिंग्नल आप देक सकते हो यहां इस पे जाओ Transponder Edit पे Transponder Edit पे सिंगनल आ जाएंगे यह देखिये जब हम हमें पूरी setting करते हैं तो हमें यह signal मिल जाएंगे अगर हमारा एक भी setting गलत होगा तो यहां signal नहीं मिलेंगे यह चीज दोस्तों आपको कोही नहीं बताएगा ये पुरा setup दोस्तों मैं आपको बताते जा रहा हूँ आप ऐसे setup वीडियो देखते जाओ आपकी सारी problem समिश्या का समाधान हो जाएगा तो दोस्तों ये setting मैंने आपको बताईए ये setting आप note करके रखना तो उम्यत करता हूँ कि दोस्तों मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा इस वीडियो को आप दोस्तों साथ share करें, like करें दोस्तों चैनल को subscribe करना जरूर ना मुले था कि आने वाली वीडियो और update की जान करें आपको मिले अगर दोस्तों इस वीडियो में आपको कुछ पूचना है, कुछ आपके सवाल है तो मुझे comment करना मैं आपकी फूरी help करूँगा